तरह के जो exist करते हैं यहां वही बायो डाइवरसिटी है और यह हमारे health के लिए, हमारे environment के लिए, हमारी खाद ब्यान की भोजन जो हम करते हैं उसके लिए इन सबों के लिए जरूरी है अब आज हम लोग types की बात करेंगे कि कितनी प्रकार की वायो डाइवरसिटी होती है कितनी प्रकार की होती है तो पहला है आप लोग चाहें तो इसको लिखते चलें आपके काम आएगा तो एस्पेसीज डाइवरसिटी एस्पेसीज डाइवरसिटी ये पहला प्रकार है इस इस पर्स टाइप एस्पेसीज डाइवरसिटी बाद में मैं एक्स्प्रेइन करता हूं दूसरा है जेनेटिक डाइवरसिटी genetic diversity और तीसरा है, the third type is ecosystem diversity the third type is ecosystem diversity, so the first type, species diversity second one is genetic diversity and the third one is ecosystem diversity अब देखिये आपकी species diversity किसको कहते है मतलब दो species में diversity अगर हो विविधता अगर हो और ये दोनों के करीब हो दोनों के करीब हो तो ये species diversity जैसे अब देखिये कई तरह की species है, सबसे पहले जो उसको classify किया गया है species को इनको classify किया गया है जमीन पर रेंगने वाले पैरों पर मतलब दूद पीने वाले माता का दूद पीने वाले जो स्तन पाई जानवर है तो जिनको उनको mammals कहा गया जो जमीन पर रही हैं किसी की आवाज आ रही है जरत देख लेना किसका है तो उसको कहते हैं reptiles यानि जो सरिसरिप हिंदी में कहते हैं अंगरेजी में उसको कहते हैं reptiles जो रेंगते हैं सांप बगेरा हैं उसमें इसी तरह से जो दूद पिलाने वाले हैं तो इस तरह से बहुत सारी मतलब mammals और आपको ये आश्चरे हो सकता है या हो सकता है शायद आप जानते भी हो कि जिन चमगादरों को कोरोना वाइरस का माना जा रहा है कैरियर और माना जा रहा है कि उससे फैला हो सकता है तो वो भी mammal है वो भी चमगादर भी अपने बच्चे को दूद पीलाता है तो ये mammals की category में तो इसी तरह से अलग-अलग उसके बहुत detail में हम लोग अभी नहीं जा रहे हैं क्योंकि हमारा जो अभी topic है पहले हम उसकी बात कर लें तो इसी तरह से बहुत सारे मतलब अलग-अलग इस्पेसीज की जो diversity है अलग-अलग इस्पेसीज की वो bio-diversity के और ये इस्पेसीज सिर्फ जानवरों में नहीं हम बात कर रहे हैं उनकी भी जो पौधे हैं, plants हैं उनकी भी हम बात कर रहे हैं और इस तरह से अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे plants, animals ये सब और wild species उस पर हम लोग depend करते हैं और एक आपको जो मैंने बताया था कि एक food chain भी बनता है उसका जिसको ecosystem में हम लोग discuss already कर चुके हैं तो आप देखिए ये जो diversity है species diversity उसके हमें फायदे देखिए क्या-क्या मिलते हैं food हमें मिलता है खाना मिलता है उससे खाना किसको मिलता है plant से खाना मिलता है कुछ जानवरों को कुछ जानवर हैं जो जिनको बड़े जानवर खा जाते हैं उनको मिलता है shelter मिलता है शेल्टर तिम्बर है तिम्बर से घर बनाते हैं लकडियों से घर बनाते हैं और इसी चरह से शेल्टर मिलता है हम जहां रहते हैं वहां हम अगर मकान बना रहे हैं मकानों में दरवाजे लगा रहे हैं उन सबों में तिम्बर की जरूरत पड़ती है इसके आलावा कपड़े कपड़े भी इन्हीं से मिलते हैं, कपड़े भी इन्हीं से मिलते हैं, पहले तो कपड़े उनके भी बनते थे, जैसे खरगोश है और इसी तरह के जो उन वाले जानवर हैं, या फिर जिम के बड़े बड़े फर होते हैं, वो जानवर हैं, उनको मारके और उनकी खाल से भी कप है तो लेकिन किर हम दो कपड़ों की हमारी जरूरत की यो पूरती होती है उसमें आप कि अ प्रोटन एक बड़ा है और cotton से हमारे कपरों की आप उठी हो, cotton से कपड़े बनते हैं, तो इस तरह से इतना ही नहीं, ये तो है कि जो हमारी basic needs हैं उनको, pharmaceuticals के जो, मतलब जो दवाईयां बन रही हैं, वो दवाईयां भी ज्यादा तर इन्हीं प्लांट से बन रही हैं, प्लांट से बन रही हैं, कुछ दवाईयां जो जैसे insulin है, जो diabetes के patients को लगाया जाता है, insulin, insulin जो बनता है, वो insulin भी, आप देखेंगे, कि जानवर से निकाला जाता है उसे और फिर उसे inject किया जाता है, और फिर उसे inject किया जाता है diabetes के patients, तो वो मिलता है, अब 40% pharmaceuticals, जो US में used होते हैं, US का इसलिए उदारण है, क्योंकि वहाँ इस पर काफी research हुआ है, इसलिए US का उदारण दिया जा रहा है, तो 40% pharmaceuticals जो है, वो synthesized हैं, लेकिन जो plant से निकलते हैं, और उनसे वो दवाईयां बनाई जाती है, मतलब जो basic raw material है, वो उनहीं से निकला जाता है, और उनसे फिर दवाईयां बनाई जाती है, मतलब natural compound, plants से निकला जाता है, और फिर उसे दवाईयों में इस्तमाल किया जाता है, तो इस तरह से दवाईय, मतलब plants है, animals है, micro organism है, ये इन में से कई हैं जो दवाईयों के, दवाईयां बनाने के काम आते हैं, तो ये हमारा है, forest हमारे लिए जरूरी है, forest, forest, अगर forest ना हो, तो हमें oxygen नहीं मिल पाएगा, अगर forest ना हो, तो मिट्टी को बांधने के लिए कोई दूसरा जरिया नहीं रह पा जाएगा, आप देखेंगे कि पहाड़ों पर थोड़ी भी बारिश होगी तो land slide होगा, अभी तो जब बहुत भारी बारिश होती है, तब land slide होता है, तो इस समय थोड़ी सी बारिश से land slide होगा, तो इस तरह से वैग्यानिकों ने, आप लिख लेंगे 1.75 million, 1.75 million, को साइंटिस्ट ने डिसकवर किया है, उसका नामकरण किया है, नामकरण किया है, लेकिन 20% है यह total species का, पृत्वी पर जितनी species मौझूद है, उसका यह सिर्फ 20% है, आप समझिये कि करीब 80% है, जिसको अभी तक वैग्यानिक डिसकवर तक ने कर पाए, वैग्यानिक अभी तक डिसकवर ने कर पाए हैं, 80% को, सिर्फ 20% को डिसकवर कर पाए हैं और उनका नामकरण किया गया है, उनको नाम दिया गया है कि इस species का यह नाम है, बहुत सारे प्लांट्स हैं, बहुत सारे एनिमल्स हैं, जो जगे जगे पाए जाते हैं, कुछ है जो खास लोकालिटी में पाए जाते हैं, कुछ है जो पूरी दुनिया में पाए जाते हैं तो इस तरह से अगर हम देखें और प्लांट्स को भी अगर देखें तो नौर्थ साउथ अमेरिका में फिर अमेरिका का उदारण इसलिए है कि अमेरिका में इस पर काम बहुत हुआ है लेकिन दूसरी जगे भी काम हुआ है और हमारे हाँ भी काम हुआ है मतलब इंडिया में भी बाद में काफी काम हुआ है लेकिन शुरुआती दौर में इंडिया में उतना काम नहीं हुआ था तो नौर्थ साउथ अमेरिका में जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जिनमें फूल आते हैं, उनकी संख्या 85,000 है, 85,000 जिनको नाम दिया गया है और जिनको डिसकवर किया गया है और नाम दिया गया है, 85,000 flowering plants, एशिया में करीब 50,000, 50,000 flowering plants हैं, एशिया में, एफ्रिका में लगभग 35,000 flowering plants हैं, 35,000 flowering plants in एफ्रिका, तो आप देखिए कि जग है जग है, और ये सब जो flowering plants हैं, वो अलग-अलग species हैं, एक species नहीं है ये, अलग-अलग species हैं, अलग-अलग तरह के फूल आते हैं उसमें, अलग तरह के plant हैं, और आपने शायद बहुत सारे ऐसे plants देखे भी होंगे, जिनको अब मैं अगर ये कह रह हों, 85,000, 50,000, 35,000, तो ये वो plant हैं, जो अलग-अलग species के हैं, ये वो plant नहीं है, जो एक genetic group के हैं, वो plant नहीं हैं, उनकी बात नहीं की जा रही है, जैसे गुलाब है, गुलाब में लाल गुलाब है, गुलाब में पीला गुलाब है, गुलाब में सफेद गुलाब है, गुल वेराइटीज के साथ अगर हम इसको रखते हैं तो इसको एक ग्रुप में रखते हैं एक ग्रुप में रखते हैं जो बात की जा रही है तो इस तरह के कई ग्रुपस हैं और यह अलग-अलग species है तो देखिए यह बायो डाइवर्सिटी की जब हम बात करते हैं और उसके types की तो यह पहला type है जिसकी अभी हम लोगोंने बात की और वो है species ओके दूसरा है दूसरा है genetic क्यों यही है ना यही है ना यह सर आप देखिए scientist ने बहुत सारे जो scientists हैं उन्होंने एक alarming situation बताई है इन species के लिए alarming situation किस बात की alarming वो कह रहा है कि प्रिथवी पर से बहुत सारी species species को कहता है प्रजाती हिंदी में प्रजाती तो यह जो प्रजातियां हैं यह विलुप्त हो रही है आपको पता है बहुत सारी प्रजातियां बेलुप्त हो चुकी हैं अर्रेडी जैसे उन में से एक को आप बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे और उसका नाम है dinosaur जिस पर फिल्म भी बनी है और dinosaur अब आज से लगभग 65 मेलियन साल पहले एक मिलियन में 10 लाट होता है तो अबाओज 65 मिलियन इएर्स एगो बे वैनिश ये बिलुकत हो गई प्रजाती dinosaur की प्रजाती बिलुकत हो गई और वो 65 मिलियन साल पहले और जो उसके और शीस मिले हैं उसमें से पता लगा है कि डाइनासोर में कुछ डाइनासोर तो थे जो हर्भी वोरस थे, कुछ डाइनासोर थे जो कार्णी वोरस थे यानि मांस खाते थे और कुछ डाइनासोर थे जो फेर पौधे पर जीवित रहते थे यानि शाकाहारी निके तो यह जो है यह एक alarming situation है और बहुत सारी प्रजापतियां बिलुप्त हो चुकी है और कुछ बिलुप्ती के कगार पर है यह खतम होने जा रही है दुनिया में इनका नामों निशान निट जाएगा यह अलग से भी एक है आपके syllabus में उसकी हम लोग और आदे चर्चा करेंगे के पहले हम लोग बात करते हैं जो दूसरा टाइप है बायो डाइवर्सीटी का और इस जेनेटिक जेनेटिक आप जानते हैं जीन से बना है मैंने हर जीव जन्तु में एक उसका जेनेटिक जीनों भी कहते हैं वो जेनेटिक उसका एक कांस्ट्राक्शन होता है जेनेटिक का मतलब है कि डाइवर्सीटी विदिन एस्पेसीज मतलब एक जो एस्पेसीज है उसके अंदर जेनेटिक डाइवर्सीटी पाई जाती है जैसे मैं आपसे चर्चा कर रहा था गुलाब की काला गुलाब है लाल गुलाब है गुलाबी रंग का गुलाब है पिंक गुलाब है वाइट गुलाब है अब देखिए यह जो रोजेज हैं डिफरेंट टाइपस ऑफ रोजेज यह एस्पेसी तो एक है लेकिन genetically इसमें डिफरेंस है इसलिए कोई लाल है कोई पीला है कोई काला है इसलिए तो यह जो genetic diversity है यह genetic diversity within the species होता है within species एक दूसरे से सारे species genetic आधार पर जुरे हुए है और जो बहुत close species हैं एक दूसरे के मतलब genetic information जिनका बहुत close है एक दूसरे से वो genetically हैं बहुत करीब हैं genetically और यही जो बहुत करीब हैं they need and they produce eggs और जो भी है मुर्गी जैसे चूजा पैदा करती है अंडे से अंडा देने वाले होते हैं यह तो जो मिलन होता है यह genetic आधार पर ही जो बहुत करीब के हैं genetically उनहीं में मिलन होता है और reproduction होता है और उनका वंश आगे बढ़ता है अब जो members हैं अलग-अलग species के वो genes को कई बार share करते हैं genetic मैंने genes कहा था तो यह genes को share करते हैं आप genes समझते हैं genes समझते हैं आप लोग Yes sir क्या है genes तो यह जैसे पेरेंट्स से आते हैं और पेरेंट्स में भी maternal साइड और paternal साइड यानि बिता की तरफ से आते हैं और पेरेंट्स ने भी से या मा की तरफ से बहुत दूर से यह genes आ सकते हैं तो species में जो genes मिलते हैं आप दखिएगा एक ही माबाप के जो बच्चे होते हैं वो एक बच्चा गोरा होगा एक बच्चा किसी पाला गोंगराला होगा और किसी के बाल गुंगराले नहीं होगा तो curly hairs और a straight so why? this is because of the genes the child is inheriting either from maternal side or from paternal side and it can go to generations, it's not one, two, three, four generations, generations बहत उपर से आ सकता है तोनों साइड में से तो यह जो है यह किस तरह का वो होगा यह उस पर जीन पर डिपेंड करता है और यह बायो केमिकल इन्फॉरमेशन भी देता है जीन जो है वो बायो केमिकल इन्फॉरमेशन भी देता है बायो केमिकल इन्फॉरमेशन मतलब बायो केमिकल इन्फॉरमेशन मतलब बायो केमिकली अलग है वो biochemical information के कारण भी है और उसमें behavior अलग तरह का हो सकता है लेकिन अगर genetically वो समान है तो उनका behavior बहुत मिलता जुलता होगा मतलब genetic अगर मिलता है जनॉम अगर मिलता है तो उनका behavior भी होगा उस तरह के जानवर का वो एक जैसा होगा जैसे आदमी तो पैरों पर खड़े होके चलते हैं कुछ जो जानवर हैं चार पैरों पर चलते हैं तो ये उसमें कुछ है जो बिल्कुल different दिखाई देते हैं कुछ हैं जो जैसे आप देखें billi tindua bag tiger shade lion यह सारे देखेंगे आपकी एक काटेगरी के दिखाई देते हैं, बहुत मिलते जुलते के दिखाई देते हैं, but even then they are genetically different, they are different species-wise also, इनकी प्रजातियां भी अलग-अलग, शेर अलग प्रजाती का है, टाइगर अजद अलग प्रजाती का है, तो अलग-अलग प्रजाती, तेंदुआ जो है लियोपार्ड वो अलग प्रजाती का है, तो इस तरह से यह सारे इनके जो behavior है, वो different behavior है, लेकिन फिर भी समानता इसलिए दिखाई दे रही है, कि उनको उनका अगर family आप देखेंगे, तो that family may be one, family एक हो सकती है, लेकिन species अलग है, genetically भी वो अलग है, ठीक है, and the third one is, जिस तीसरे की बात कर रहे थे हम, वो है ecosystem diversity, ecosystem diversity, जिसको ecological diversity भी कहते हैं, ecosystem diversity को ecological diversity भी कहते हैं, अब देखिए ecological diversity, यह ecological diversity क्या है, और इसको हम लोग किस तरह से देखते हैं, किसी भी local ecosystem में, किसी भी local ecosystem में, यह एक species का एक खास network होता है, और इन सबों को सूरज से अनर्जी मिलती है, सनलाइट से अनर्जी मिलती है, सो फ्रम वर देखते अनर्जी? फ्रम देखते अनर्जी, प्रम देखते हैं, अनर्जी, अनर्जी, इसलाइट से अनर्जी अनर्जी मिलती है, गास को, पेड को, पौधे को, अब वो फूट चेन जो बनता है उससे जिसको हम लोग पिछले इसमें इको सिस्टम में हम लोग डिसकस already कट चुके हैं तो उससे उनको मिलता है पूरा फूट चेन बनता है उसको एनिमल खाते हैं तास को पेड़ पतियों को पौधों को उनको जो मांसाहारी जीव हैं यानि कार्णिवोरस एनिमल्स दे इट दोज एनिमल्स स्मालर एनिमल्स दोज वोग डिपेंडेंट ओन प्लांट्स और इसी तरह से अलग-अलग इको सिस्टम में जैसे डेजर्ट इको सिस्टम है जैसे पानी के अंदर का एक एक एको सिस्टम है धर्ती पर एको सिस्टम है पहाड पर है उसका फूडचेंज जो है वो इसी तरह से बनता है लेकिन अलग है अब पानी में बनेगा तो फूडचें अलग बनेगा क्योंकि वहां अलग-अलग तरह के जीव जनतु अलग-अलग करा के सम फिष्टेंज और अनिमल्स विच लिव इन वाटर अलग वांगस तो यह सब भी खाते है